आठवीं क्लास से दोनों एक दूसरे को जानते थे। आठवीं क्लास से ही दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठे थे। फिर नौकरी और पढ़ाई के लिए लड़का बाहर चला जाता है। लड़की Muzaffarpur में रहकर सीए की तैयारी करती है, लेकिन इसी बीच कई छोटे-मोटे झगड़े होते रहते हैं। एक दिन ऐसा होता है जब रात में कॉन्फ्रेंस पर दोनों बात कर रहे होते हैं। लड़का गुस्सा होकर मोबाइल ऑफ करता है। लड़की बार-बार कॉल करने की कोशिश करती है। उसके बाद अपने आप को मौत के हवाले कर देती है। जब लड़के को ये खबर पता चलती है, लड़का भी कूद कर जान दे देता है। नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं BiharInShots। Muzaffarpur में कल यानी कि गुरुवार को बचपन के प्यार का एक दुखद अंत हो गया है। आपको बता दें कि बात-बात में झगड़ा होने के बाद प्रेमी ने जब अपने मोबाइल को स्विच ऑफ कर लिया तो प्रेमिका फंदे से लटक गई। वहीं उसकी मौत की खबर सुनकर प्रेमी बिल्डिंग के आठवीं मंजिल से कूद गया। यह दुखद कहानी Muzaffarpur के अंजलि और विवेक की है। Muzaffarpur जिले के काजी मोहम्मदपुर थाना क्षेत्र की अंजलि जायसवाल और नीम चौक शंकरपुरी विवेक कुमार का अफेयर आठवीं क्लास से चल रहा था। दोनों साथ में ओरिएंट क्लब स्थित एक स्कूल में पढ़ते थे। सब कुछ ठीक चल रहा था। दोनों अपनी दुनिया में मस्त थे। इस बीच चार साल पहले विवेक इंजीनियरिंग करने जयपुर चला गया था। वहां से भी दोनों की बातचीत होती रहती थी। अंजलि सीए की तैयारी कर रही थी। दोनों के बीच कभी-कभी झगड़ा भी होता था। इधर के दिनों में अंजलि के बीच रिश्ते ठीक नहीं थे। बुधवार रात भी दोनों की एक कॉमन फ्रेंड उनके रिश्ते को ठीक करने की कोशिश कर रही थी। तीनों ने रात में कॉन्फ्रेंस कॉल किया था, तभी फिर दोनों में लड़ाई हो गई। विवेक ने कॉल काट दिया। बार-बार ट्राई करने पर उसने फोन बंद कर लिया और सुबह प्रेमिका की मौत की सूचना मिली। इसके बाद गुरुवार दोपहर प्रेमी बिल्डिंग से कूदकर जान दे दी। पुलिस जांच में पता लगा कि रात को अंजलि ने घर वालों के साथ खाना खाया था। इसके बाद कमरे में सोने चली गई। फिर देर रात उठकर खुद से चाय बनाई और पी। कमरे में चाय का जूठा कप बरामद हुआ। उसके कान में ब्लूटूथ लगा था। बेड पर सीए की किताब और कॉपी खुली थी। सब इंस्पेक्टर ने आशंका जाहिर करते हुए कहा कि देर रात एक दो बजे के बीच उसने आत्महत्या की होगी, इसलिए शरीर काला पड़ने लगा था। सब इंस्पेक्टर ने बताया कि युवती के पास दो मोबाइल फ़ोन थे। इसके बारे में उसके घर वालों को जानकारी नहीं थी। दोनों मोबाइल के पैटर्न लॉक लगा था, इसलिए पुलिस उसे खोल नहीं पाई।
एक मोबाइल पर बार बार एक ही नंबर से कॉल भी आ रहा था। हालांकि अफरा तफरी के माहौल में पुलिस कॉल रिसीव नहीं कर सकी। उसके मोबाइल का लॉक तुड़वाकर जांच शुरू कर दी गई। छात्रा के फोन पर आखिरी कॉल किसका आया था, ये पता किया जा रहा है। इसी से घटना की गुत्थी सुलझेगी। बताया जा रहा है कि विवेक की पढ़ाई जून में पूरी होने वाली थी। वो अगले महीने ही घर आने वाला था। उसका नोएडा की एक कंपनी में सिलेक्शन भी हो गया था। आज ही यानी गुरुवार को उसका तीसरा इंटरव्यू था। इससे पूर्व ही जब सुबह उसे अंजलि की मौत की खबर मिली तो वो छत से कूद गया। विवेक के भाई राहुल ने बताया कि पिता सागर शाह मछली व्यवसायी है। विवेक बड़ा भाई था। वह चार साल से कंप्यूटर साइंस से बीटेक कर रहा था। भैया के साथ मोतिहारी का लड़का कुणाल रहता था। उसी से हम लोगों को कॉल कर घटना की जानकारी मिली। बताया जा रहा है कि सुबह सात पंद्रह बजे विवेक मोबाइल पर किसी का कॉल आया। यह बात करते हुए रूम से निकला, फिर बिल्डिंग के छत के हिस्से से कूद कर अपनी जान दे दी। उसके हाथ में मोबाइल भी था जो नीचे गिरने से टूट गया। जयपुर पुलिस ने इसे जब्त कर लिया है। पुलिस ने पता चला है कि विवेक के मोबाइल पर लास्ट कॉल अंजलि के भाई ने किया था। उसने डराया धमकाया होगा या टॉर्चर किया होगा, तभी भैया कूदे हैं। विवेक के चाचा संजय शाह ने बताया, दोनों के अफेयर के बारे में जानकारी थी। अगर लड़का आकर कहता कि शादी करना है तो आराम से करवा देते। मुझे लगता है कि लड़की पक्ष को यह रिश्ता मंजूर नहीं रहा होगा। वे लोग इसे लेकर लड़की को टॉर्चर करते होंगे, जिस कारण उसने सुसाइड किया। इस, इसका पता लगने पर विवेक ने भी अपनी जान दे दी। तो जो लड़के के घर वाले हैं उनकी एक अलग कहानी है, लेकिन अगर बात लड़का लड़की की करें तो आपसी झगड़े की वजह से दोनों ने ये कदम उठाया। जैसे ही ये खबर लड़के को पता चली, लड़के ने भी जान दे दी। लेकिन एक बात जो सबको ध्यान देनी चाहिए कि आत्महत्या कभी भी किसी बात का सॉल्यूशन नहीं होता है। कभी भी किसी भी बात का समाधान आत्महत्या से नहीं निकाला जा सकता। जरा सोचिए कि आज उन दोनों परिवार का क्या हाल होगा, आज वो दोनों कहाँ है। अगर मोबाइल स्विच ऑफ हुआ ही था, अगर थोड़ा इंतज़ार करने के बाद, बात करने के बाद अगर लड़की ये बड़ा कदम नहीं उठाती तो आज ये सब कुछ ना हो रहा होता। इसलिए कभी भी गुस्से में आकर कोई भी कदम ना उठाए। Bihar InShots Bihar InShots के सभी दर्शकों से यही अपील करता है कि कभी भी आवेश और गुस्से में आकर ना तो कोई फैसला ले, ना ही कोई ऐसा कदम उठाए, वरना इसका हर्जाना आपके साथ साथ आपके परिवार वाले को भी भुगतना पड़ सकता है। आप देख रहे हैं BiharInshots, हमारे साथ बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।